चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आज का टॉपिक डॉक्टर taha hussein, पाँच पीएचडी डिग्री का एजाज़ रखने वाला एक नाबीना शख्स जो वज़ीर तालीम बना। गुज़िश्ता कई सालों से शोबा तालीम से वाबस्ता होने की वजह से बहुत से दोस्त और साथी पीएचडी लेवल के ज़िंदगी में शामिल रहे, लेकिन कोई भी ऐसा नहीं था जो समझता हो तालीम आसान है। ये रिसर्च की बुनियाद पर मिलने वाली डिग्री है जिसको हासिल करने में इंसान की सारी सलाहियतें और कई साल सर्फ हो जाते हैं। जब मैंने सुना कि दुनिया का ऐसा नाबीना भी है जो पाँच पीएचडी का एजाज़ रखता है, तो मैंने ज़रूरी समझा कि आपसे भी ये शेयर करूं, ताकि ऐसी तालीम जिसमें अक्सर लोग अपना हौसला हार कर बैठ जाते हैं, उनके लिए ये वो बायस हौसला हो। taha hussein चौदह नवंबर 1889 को बलाई मिस्र के एक गांव मगागा के एक गरीब घराने में पैदा हुए। उनके वालिद एक शुगर कंपनी में मुलाज़म थे। बचपन में taha hussein की आंखें ख़राब हो हुई तो एक अताई को दिखाया गया, जिसके गलत इलाज से वो तीन साल की उम्र में हमेशा के लिए नाबीना हो गई। taha hussein ने अपनी तालीम अपने दादा से सीख कर शुरू की, फिर एक कुतुब यानी कुरान सिखाने और इब्तदाई तालीम देने वाला मदरसा में दाखिल हुए और इब्तदाई तालीम मुकम्मल की। 1902 में इन्हें अल ज़हरा भेज दिया गया, जहां उन्होंने छः साल रहकर अरबी ज़ुबान व अदब और उलूम इस्लामिया की तालीम हासिल की। बरतानवी राज के दौरान में 1908 में काहिरा यूनिवर्सिटी बनी तो वहाँ बड़े शौक़ से दाखिल हुए। वो पहले तालिब इल्म थे जिन्हें इस यूनिवर्सिटी ने 1914 में पर मुकाला लिखने पर पीएचडी की डिग्री दी। इसी यूनिवर्सिटी में वो अरबी के अदब के प्रोफेसर तैनात हो गए। हुकूमत मिस्र ने 1915 में taha hussein को मज़ीद तालीम के लिए फ़्रांस भेजा। taha hussein ने 1918 में इब्न खल्दून के फ़लसफ़ा तारीख़ पर रिसर्च पेपर लिखा, जिस पर सोरबॉन आर्ट्स कॉलेज पेरिस ने 1919 में उन्हें दूसरी पीएचडी डिग्री की डिग्री दी। 1919 में ही में यहीं से रोमन कवानीन में डिप्लोमा हासिल किया। इसी साल मिस्र लौट आए और जामिया मिस्रिया काहिरा में कदीम रोमी व यूनानी तारीख़ पढ़ाने लगे। ऑक्सफोर्ड, मैड्रिड और रोम की यूनिवर्सिटियों ने taha hussein को डॉक्टरेट की एज़ाज़ी डिग्रियाँ दी। taha hussein यकीनन दुनिया के वाहिद नाबीना हैं जो इतनी पीएचडी का एजाज़ रखते हैं, जिनको दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ ने इस काबिल समझा। taha hussein की कामयाबियाँ बहुत ज़्यादा हैं, जिनका अता हाता इस किताब में नामुमकिन है। मैं फ़क़त कुछ चीज़ों का ज़िक्र कर रहा हूँ ताकि आप अंदाज़ा कर सकें कि कैसे कैसे लोग गुजर रहे हैं जिनके चले जाने से ये गुलशन वीरान होकर रह गए हैं। taha hussein जब फ्रांस से अपनी दूसरी पीएचडी करके मिस्र आए तो काहिरा यूनिवर्सिटी के शोबा अरबी से मुंसलिक हुए। यूनिवर्सिटी में आते ही उन्होंने तरीक़ा तालीम को तब्दील करने की सही शुरू कर दी और अपना तजवीज़ करदा मनहाज नाफिज कराने में कामयाब हो गए।
दरसी किताबें पढ़ाने की बजाय उन्होंने इल्मी व अदबी मौज़ूआत पर लेक्चर देने का सिलसिला शुरू किया। 1945 में ताहा हुसैन आर्ट्स कॉलेज में तारीख अदब अरबी के प्रोफेसर मुकर्रर हुए और 1930 में उसी कॉलेज के प्रिंसिपल बन गए। फिर उन्नीस सौ तरतालीस में उन्हें जामिया सिकंदरिया का वाइस चांसलर बनाया गया। मज़ीद तरक्की की मनाज़िल तय करते हुए 1950 में वफ्द पार्टी की तरफ से वो वज़ीर तालीम बनाए गए। उन्होंने वज़ीर तालीम बनने पर यह नारा अपनाया कि तालीम पीने वाले पानी और सांसों में जाने वाली हवा की तरह हर इंसान के लिए नागुज़ीर है। ताहा हुसैन ही की तहरीक से मिस्र में इब्तदाई और सानवी तालीम मुफ्त करार दी गई। उन्नीस सौ इकवंजा में हुकूमत की तरफ से इन्हें बादशाह का ख़िताब दिया गया। सदर नासर ने इन्हें मिस्र का सबसे बड़ा सिविल एजाज़ दिया। उन्नीस सौ तिहत्तर में अक़वाम मुत्तहिदा ने हकूक़ इंसानी का अवार्ड दिया। ताहा हुसैन ने निस्फ दर्जन के करीब नावल लिखे। यूरोप में ताहा हुसैन अपनी दूसरी किताबों की बजाय आप बीती से ज़्यादा मशहूर हुए। ताहा हुसैन फ़्रांसी अदब व सकाफ़त के शैदाई थे। उन्होंने फ़्रांसी अदब के एक बड़े ज़ख़ीरे को अरबी में मुंतकिल किया। ताहा हुसैन फ़ज़िया अरबी के सरबदस्त ज़बरदस्त हामी थे। वो कुरान की ज़बान और उसके रस्म ख़त को अरबों में राब्ता करार देते थे। उम्दा अरबी लिखने वाले इस अशना परदाज़ का असलूब सलीस और दिलचस्प है। ताहा हुसैन की तमाम किताबें दिलकश असलूब और रवां अरबी में लिखी गई हैं। आप देखिए आप देखिए अगर एक नाबीना शख्स कई पीएचडी करके यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर और वज़ीर तालीम लग सकते हैं तो आज के माजूर या आम अफराद क्यों पीछे हैं? क्या ये उनकी अपनी सुस्ती या कोताही है? आपने ज़िंदगी में कहीं बहुत छोटे छोटे मकासद तो नहीं रखे हुए हैं? याद रखें, अगर आप फ़क़त अपने लिए ज़िंदा रह रहे हैं तो आप अपना शुमार ज़िंदों में ना करें। अपनी खामियों को भूलकर खूबियों को इतना निखारें कि ज़माना आप जैसे बनने की ख्वाहिश करे।